Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे Reasoning के इंपॉर्टेंट प्रश्न। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस तरह के प्रश्न परीक्षा में बहुत बार पूछे गए हैं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में लुप्त संख्या ज्ञात करें। देखिए आपको एक श्रृंखला, एक सीरीज दी गई है और यहाँ दिया गया है लास्ट में मिसिंग नंबर, यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी वो आपको बताना है। अगर आप श्रृंखला का जो रिलेशन है वो समझ गए तो फिर आप इसको बता देंगे बहुत आसानी से। देखिए पहले तो तेईस है, फिर पाँच, बहुत छोटी संख्या है, पाँच के बाद फिर तिरपन, बहुत बड़ी संख्या है पाँच की अपेक्षा, फिर तिरपन से फिर आठ हो गया। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत अच्छा सा रिलेशन है, बस संख्याओं को थोड़ा सा ध्यान से देखना है, बस ध्यान से देखिए। अगर आप ध्यान से देखेंगे, अगर आप इन दो और तीन को जोड़ दें, प्लस कर दें, तो दो और तीन को प्लस कर देंगे पाँच होता है। क्लियर है? तो मैं यहाँ पर दो प्लस तीन करूंगा तो मुझे पाँच मिल जाएगा। उसी तरीके से देखिए अगर आप इस पाँच और तीन को जोड़ दें, प्लस कर दें, देखिए मैंने इन दोनों को जोड़ा तो ये संख्या मिल गई। अब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा, पाँच प्लस तीन कितना होता है, आठ होता है, अगली संख्या मिल रही है, तो यहाँ पर पाँच प्लस तीन कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, आठ मिल जाएगा ये वाली संख्या। उसी तरीके से हम इन दोनों को जोड़ दें, चार प्लस तीन करेंगे तो चार और तीन कितना होता है, सात होता है। तो इन दोनों को जोड़ने से अगली संख्या मुझे मिल गई। अब मैं क्या करूं, इन दोनों को भी जोड़ूं, ठीक है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे, तीन प्लस चार, तीन और चार कितना होता है, सात होता है। तो यहाँ कितना जाएगा भाई, यहाँ का जो रिलेशन है वो सात है। क्लियर दोस्तों? इन दोनों को जोड़ा ये संख्या मिल गई, इन दोनों को जोड़ा ये मिल गई, इन दोनों को जोड़ा ये मिल गई, और इन दोनों को जब जोड़ा तो हमें ये संख्या भी पता चल गई कौन सी है, सात। सात दे रखा है दोस्तों आपको पहले ही ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में यहाँ कोई भी समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पाँच सौ बीस है, सात सौ अड़तीस है, दो सौ बाईस है, यहाँ पर क्या आएगा। देखिए दोस्तों, मैंने आपसे एक बात बहुत बार की है कि आपको Reasoning पढ़ना है, गणित पढ़ना है, तो आपको स्क्वायर और क्यूब याद होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, बहुत बार मैंने ये बात बोली है, स्क्वायर और क्यूब अगर आप याद कर लेंगे तो आपको क्या होगा, बड़ी संख्या तक पहुंचने में टाइम नहीं लगेगा। जैसे कि अगर ये पाँच सौ बीस बड़ी संख्या है तो अगर आप बड़ी संख्या के पास पहुंचेंगे तो कैसे पहुंचेंगे, स्क्वायर करके पहुंचेंगे या फिर क्यूब करके। अब पाँच सौ बीस के पास किस संख्या का स्क्वायर होता है या फिर किस संख्या का क्यूब होता है, आप गेस कर पाएंगे अगर आपको याद है तो। जैसे कि अगर मुझे पाँच सौ बाईस बनाना है तो पाँच सौ बाईस में कैसे बना पाऊंगा, मैं कहूँगा मैं कहूँगा अगर आप आठ का क्यूब करें, आठ का क्यूब करें तो कितना होता है भाई, पाँच सौ बारह होता है।
आठ का क्यूब मुझे याद है तो मैंने आपको बता दिया 512 है, तो 520 के पास में 512 है जो कि आठ का क्यूब होता है। क्लियर है इतना? अब देखिए क्या करना है हमको, हमको तो 520 बनाना है, ये तो 512 आया है, तो क्या करेंगे, हमने आठ का क्यूब किया है तो इसमें आठ को ही जोड़ देंगे, तो 512 में आठ जोड़ देंगे तो ये 520 हो जाएगा। क्लियर? अब ये तो आठ का क्यूब है, ये दोस्तों किस संख्या के क्यूब के पास में है? 738। आप सीधा सीधा जानते हैं कि ये 9 के क्यूब के पास में है। 9 का क्यूब कितना होता है? 729 होता है। देखिए जिस संख्या का मैंने क्यूब यहां पर किया उसी को जोड़ा, तो जिसका क्यूब मैं यहां पर कर रहा हूं उसी को मैं यहां पर जोड़ूंगा, मतलब 9 को जोड़ूंगा, तो 729 में मैं 9 जोड़ूंगा, कितना हो जाएगा? 738 हो जाएगा। 738 ही हमको दिया गया है। पहले ही मैंने कहा था आप गैस कर पाएंगे अगर आपको स्क्वायर और क्यूब याद है। अब मैं कहूं ये 222 की संख्या के स्क्वायर या क्यूब के पास है, आप कहेंगे सर ये 6 के क्यूब के पास है, क्योंकि 6 का क्यूब कितना होता है? 216 होता है। अब जिस संख्या का हमने क्यूब यहां किया था उसी को जोड़ा, जिसका क्यूब यहां किया उसी को जोड़ा, जिसका क्यूब यहां कर रहे हैं तो हम उसी को जोड़ेंगे। तो 216 में 6 जोड़ेंगे 222 हो जाएगा सीधा सीधा। अब हम यहां किस संख्या का क्यूब करें, देखिए यहां पर 8 के बाद अगली अगली संख्या 9 आई, तो यहां 6 के बाद में अगली संख्या 7 आ जाएगी। तो 7 का क्यूब करेंगे कितना होता है भाई? 7 का क्यूब आप बहुत अच्छे से जानते हैं 343 होता है। और जिस संख्या का क्यूब कर रहे हैं उसी को जोड़ेंगे, मतलब 7 को ही जोड़ देंगे। तो यहाँ 343 में मैं 7 जोड़ दूंगा, कितना हो जाएगा भाई? 350 हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या हमारी आएगी? 350। और 350 कहाँ दे रखी है आपको? सी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया, किसी को भी प्रश्न में यहां कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करें। हमें क्या करना है, देखिए थ्री इंटू थ्री का एक सिमेट्री है और जो कि यहां पर हमें सीधा सीधा दे रहा है क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा? हम जनरली क्या करते हैं कि जिस तरफ हमें बड़ी संख्या होती है उस तरफ प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो अगर मैं ऐसे चलूं तो हमारी बड़ी संख्या इधर, ऐसे चलूं तो हमारी बड़ी संख्या इधर, तो मैं प्रश्न को कैसे सॉल्व करूंगा? ऐसे। अब यहां पर 33 कैसे आया, यहां पर 29 कैसे आया, उसी तरीके से हम इस संख्या को फाइंड करेंगे। तो 33 हमें बनाना है 8 से और 17 से। 8 और 17 को अगर मैं जोड़ूंगा तो 8 और 17 तो 25 होता है, 33 बिल्कुल भी नहीं होता। ठीक है, अगर मैं इस 8 को डबल करके जोड़ूं तो 8 का डबल कितना होता है? 16। 8 का डबल 16 होता है और यहां पर कितना है? 17। 17 को जोड़ूं तो 16 और 17 कितना होता है दोस्तों? 33 होता है। पहली संख्या को मैंने डबल करके लिखा और दूसरी को जोड़ा। यहां भी मैं क्या करूंगा, पहली संख्या को डबल करके लिखूंगा तो 12 का डबल कितना होता है? 24।
इसमें जोड़ेंगे हम कितने को, पाँच को, और चौबीस में पाँच जोड़ेंगे उनतीस हो जाएगा, सीधा सीधा उनतीस दे रखा है। यहाँ पहली संख्या को डबल करके जोड़ा, यहाँ भी पहली संख्या को डबल करके, तो यहाँ भी डबल करके जोड़ेंगे तो दस का डबल कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, प्लस कितना जोड़ना है तेरह, तो बीस में तेरह जोड़ेंगे दोस्तों तैंतीस आपके प्रश्न का सही आंसर आ जाएगा, तैंतीस, डी ऑप्शन में तैंतीस है, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हुई दोस्तों बात, सभी की समझ में प्रश्न आ गया। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 95 105। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, अगर इस प्रश्न को समझा जाए तो ये समझने के हिसाब से बहुत अच्छा प्रश्न है। ठीक है, देखिए पचानवे है और यहाँ पर क्या है 105। देखिए इस प्रश्न को कई तरीके से अलग-अलग तरीके से समझा जाता है, लेकिन हम आपको एक सीधा तरीका बता रहे हैं। देखिए आप कहेंगे यहाँ पर पचानवे है और यहाँ पर 105, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं बीच में एक संख्या 100 ले लूँ, बीच में एक संख्या 100 ले लूँ, तो 100 से ये कितना ज़्यादा है भाई, 100 से ये कितना ज़्यादा है, 5 ज़्यादा है, और 100 से ये कितना कम है भाई, 5 कम है। ऐसा ही तो है। अगर मैं बीच में एक संख्या सीधी सीधी 100 ले लूँ तो 100 से ये कितना ज़्यादा है, 5, और ये 100 से कितना कम है, 5 कम है। इतना क्लियर है। अब यहाँ पर 89 है तो यहाँ पर कौन सी संख्या होगी? अगर इस प्रश्न में मैं यही करूंगा, देखिए जो मैंने यहाँ किया था रिलेशन, वही रिलेशन मुझे यहाँ बनाना है। तो यहाँ पर बीच में जिस तरीके से मैंने 100 लिया था उसी तरीके से बीच में मैंने यहाँ पर भी 100 ले लिया। अब देखिए 100 से यहाँ पर ये कितना कम है, 89 हो रहा है, कितना कम है, 11 कम है। भाई देखिए जितना कम यहाँ पर था उतना ही अधिक था, तो जितना कम यहाँ पर है उतना ही अधिक होगा, तो 100 में 11 अधिक होगा कि नहीं होगा? तो देखिए यहाँ पर मैंने बीच में 100 लिया था, पिचानवे दे रखा है तो 100 में 5 कम है, यहाँ 105 दे रखा है, 100 में 5 अधिक है, तो 100 में 5 अधिक होने का मतलब 105, उसी तरीके से 100 में 11 अधिक होने का मतलब 111 होगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह 111 आंसर आएगा कि नहीं आएगा, जो कि आपके सी ऑप्शन में दे रखा है। उम्मीद करूंगा कि सभी के समझ में यहाँ प्रश्न बहुत अच्छे से आ गया, किसी को कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक सौ सड़सठ का रिलेशन हमारा 43 से है, तो 245 का रिलेशन क्या बनेगा? एक सौ सड़सठ बड़ी संख्या है और रिलेशन बनाना है छोटी संख्या से। जब छोटी संख्या से रिलेशन बनाना है तो देखिए क्या कर सकते हैं हम। यहाँ पर क्या है हमारा एक, यहाँ पर है छः, यहाँ पर है सात। अगर मैं तीनों संख्याओं को आपस में मल्टीप्लाई करूं तो सात छक्के बयालीस, बयालीस एकम बयालीस, लेकिन हमें आ रहा है तैंतालीस। क्लियर है? तो मैं क्या कर सकता हूं, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर सकता हूं, इनको जोड़ सकता हूं। तो छह सत्ते बयालीस, बयालीस में एक जोड़ेंगे तो तैंतालीस हो जाएगा।
क्लियर है, सिंपल सी बात है। तो ये तैंतालीस हमको मिला। उसी तरीके से दो लिखूंगा मैं, चार लिखूंगा और पाँच लिखूंगा। यहाँ बाद वाली दोनों संख्याओं का मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई, यहाँ प्लस का साइन है तो प्लस। पाँच चौके बीस, बीस में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, बाईस आ जाएगा। और बाईस दे रखा है हमको बी ऑप्शन में, ये हमारे प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किसी को भी इस प्रश्न में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चार का रिलेशन बारह से है तो पाँच का रिलेशन यहाँ पर क्या बनेगा। दोस्तों देखिए, हमारा चार का रिलेशन बारह से है। मैंने पहले अभी अभी आपको कहा था कि आपको स्क्वायर और क्यूब याद होना बहुत जरूरी है इन प्रश्नों के लिए। चार का रिलेशन बारह से, अगर आप इस चार का स्क्वायर करें तो कितना होता है भाई, सोलह। आप कहेंगे सोलह नहीं, हमको तो बारह चाहिए, तो जिस संख्या का हमने स्क्वायर किया उसी को माइनस कर दो, तो सोलह में से चार जाएगा, कितना जाएगा, बारह आ जाएगा, सिंपल। अब उसी तरीके से यहाँ पर कितना दे रखा है, पाँच। जैसे चार था तो हमने चार का स्क्वायर किया, यहाँ पाँच है तो पाँच का स्क्वायर करेंगे, कितना होता है, पच्चीस। अब जिस संख्या का स्क्वायर किया था उसी को घटाया, तो यहाँ जिस संख्या का स्क्वायर कर रहा है उसी को घटा देंगे, पाँच का स्क्वायर कर रहा है पाँच को घटा देंगे, पच्चीस में से पाँच जाएगा बीस आ जाएगा, और बीस किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है। उम्मीद करूंगा किसी को कोई समस्या नहीं होगी इन प्रश्नों में, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पाँच का रिलेशन two four three one दो हजार चार सौ इकतीस बहुत बड़ी संख्या से है। ठीक है, अब यहां पर पांच का रिलेशन इतनी बड़ी संख्या से है तो आठ का रिलेशन भी बड़ी संख्या से होगा, ऑप्शन में भी आपको बड़ी बड़ी संख्या मिलेंगी। क्या रिलेशन है तरीका बनाने का, देखिए पांच है, पांच से मैं इसको तो नहीं बना पाऊंगा क्योंकि ये बहुत बड़ी संख्या है। अब मैं पांच से इसको नहीं बना पा रहा तो कोई बात नहीं, मैं इससे इसको बना लूं। ठीक है, तो इससे इसको बनाएंगे तो क्या तरीका है, मैं इन सभी संख्याओं को जोड़ दूंगा। दो और चार छः, छः और तीन नौ, नौ और एक कितना दस, दस आया सभी का योग। दस को दो से भाग करने पर कितना मिलता है, पाँच मिलता है, तो ये पाँच हमको मिला कि नहीं मिला। इन सभी संख्याओं को जोड़ करके दो से डिवाइड किया, पाँच आया, पाँच आपको यहाँ दे रखा है। उसी तरीके से यहाँ पर जितनी संख्या होंगी सभी को जोड़ करके दो से डिवाइड करेंगे तो आठ आना चाहिए, जो कि यहाँ दे रखा है। अब देखिए किन संख्याओं को जोड़ने से और दो से भाग करने पर आठ आता है। चार और दो छः, छः आठ कितना होता है चौदह, चौदह में सात जोड़ेंगे इक्कीस, तो दो से नहीं करता तो ये पहले ही गलत। पाँच और चार नौ, नौ और एक दस, दस और छः सोलह, कितना हुआ इसका योग सोलह। सोलह को हम क्या करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आना चाहिए, आठ आना चाहिए, और आठ ही हमारा दे रखा है, तो इसका मतलब बी ऑप्शन बिल्कुल सही। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल सही हो जाएगा। बाद वाली सभी संख्याओं को जोड़ के दो से भाग करेंगे तो पहली संख्या मिल रही है। उसी तरीके से बाद वाली संख्या हमारी बी आएगी, सबको जोड़ के सोलह आ रहा है, दो से भाग करेंगे तो आठ आएगा पहली संख्या। तो सभी को यहाँ प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया है, किसी को कोई समस्या नहीं है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है छः सौ दो हजार क्वेश्चन मार्क नौ हजार। बहुत बढ़िया प्रश्न कहेंगे इसको, देखिए कैसे।
600 है। देखिए दोस्तों, मैं 600 को अगर तोड़ना चाहूँ तो कैसे कर सकता हूँ? 200 गुने तीन लिख सकता हूँ इसको। 2000 को मैं क्या लिख सकता हूँ? 200 गुने दस लिख सकता हूँ। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर 9000 है तो मैं 9000 को क्या लिख सकता हूँ? 900 गुने दस लिख सकता हूँ। अब आपकी समझ में बात बहुत अच्छे से आ गई है। देखिए कैसे आ गई है। यहाँ पर जो संख्या है वो 200 गुने तीन, यहाँ जो संख्या है वो 200 गुने दस, और यहाँ जो संख्या है वो 900 गुने दस। मतलब बाद वाली संख्या यहाँ 10 है गुने में, बाद वाली संख्या यहाँ भी गुने में 10 है। और पहले क्या है, 200 है, यहाँ भी 200 है पहले, तो यहाँ 900 है, तो यहाँ भी कोई संख्या ऐसी होगी जो पहले 900 आएगा। ठीक है, 900 आएगा। और यहाँ पर देखिए बाद वाली संख्या अगर 10 से है गुने में तो यहाँ भी 10 से है गुने में, यहाँ गुने 3 है तो यहाँ भी गुने 3 आएगा। रिलेशन बना कि नहीं बना भाई? देखिए गुने 3, पहली संख्या हम यहाँ भी गुने 3, गुने 10 गुने 10, यहाँ 200 है 200 है तो यहाँ 900 है तो यहाँ भी 900 होगा। ठीक है, आप रिलेशन बना कि नहीं बना भाई? 200 गुने 3 तो आपका 600 होता है, 200 गुने 10 आपका 2000 होता है। ठीक है, 900 गुने 3 कितना होता है? 2700 होता है, और 900 गुने 10 आपका 9000 होता है। लेकिन हमको तो संख्या ये चाहिए थी ना, तो ये संख्या हमारी कौन सी निकल के आई है? 2700 निकल के आई है। 2700 किस ऑप्शन में है? पहले ही ऑप्शन में है। ये आपके प्रश्न का यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, सबके समझ में बात आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 9 है ये। ठीक है, 8 करा दिए, ये प्रश्न नंबर 9 है आपका। 7 77 और यहाँ पर दोनों ही जगह क्या है? क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, क्वेश्चन मार्क। मैं इस प्रश्न को आपको होमवर्क के लिए देना चाहता हूं। ठीक है, होमवर्क, ये प्रश्न आपका होमवर्क के लिए है। इस प्रश्न का आंसर क्या होगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। चार ऑप्शन हैं आपके पास, आप चाहो तो मैं इसका सही आंसर बता सकता हूं, कैलकुलेशन आपको करनी है। ठीक है, मैं इन चार ऑप्शन में से ये बता सकता हूं कि कौन सा इसका सही आंसर है, कौन सा इसका सही आंसर है ये मैं आपको बता सकता हूं अगर आप चाहो तो। ठीक है, लेकिन आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इसका जो सही जवाब है वो क्या होगा। ठीक है, किन बच्चों का सही जवाब है मुझे भी तो पता लगना चाहिए। ठीक है, इन चार ऑप्शन में से आप कर पा रहे हैं या नहीं। मैंने बता दिया तो कुछ बच्चे तो ऐसे हैं कि इसी को सही कर देंगे। अगर मैं कह दूं कि ये सही है तो अभी आप कुछ बच्चे ऐसे आते हैं जो करते तो है नहीं कैलकुलेशन, वो डायरेक्ट बता देते हैं ये हमारा आंसर आ गया। इसीलिए मैं अब बता नहीं रहा, आप मुझे इसका सही आंसर क्या होगा वो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। ए बी सी डी चार ऑप्शन हैं दोस्तों आपके पास। ठीक है, कौन सा आपके प्रश्न का सही आंसर है? छः अनुपात चौबीस, आठ अनुपात चौंसठ, ग्यारह अनुपात एक सौ तैंतालीस या तीन अनुपात इक्यासी, कौन सा है मुझे आप जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है, उम्मीद करूंगा कि सभी को सभी प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे, किसी भी व्यक्ति को समझने में कोई समस्या यहाँ पर नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।